जैव ईंधन। कई सूक्ष्मजीव जैवइंधन बनाते हैं। नैसर्गिक गैस मीथेन जैविक वस्तुओं का मिथेनोजेनिक सूक्ष्मजीवों के अनाक्सीय पतन से बनता है। वर्तमान स्थिति में पूरे जगत में सबसे महत्वपूर्ण जैवइंधन इथेनॉल है। इथिल अल्कोहल या इथेनॉल का व्यावसायिक उत्पादन ये एक प्रमुख औद्योगिक प्रक्रिया है। आजकल दुनिया भर में 60 अब्ज लीटर से ज्यादा इथेनॉल हर साल उत्पादित किया जाता है। ये अलग अलग कच्चे माल से, जैसे गन्ना और शकरकंद के राब, दही का पानी, मक्के का स्टार्च या ईस्ट से किण्वन करके किया जाता है। इस उत्पादन में ज्यादातर सैक्रोमाइसिस स्पीसीज ईस्ट का और कैंडिला के बिना रोगजनक स्पीसीज का इस्तेमाल किया जाता है। कचरा, जैसे घरेलू कचरा, प्राणिज कचरा और सेल्यूलोज से भी सूक्ष्म जीवों की सक्रियता से जैवइंधन बना सकते हैं और ये इथेनॉल उत्पादन के लिए ज्यादा कार्यक्षम होता है। फिर इथेनॉल का सार निकालकर किण्वन के शोरबे का अर्क खींचने की प्रक्रिया से शुद्ध किया जाता है। इसके अलावा कई शैवाल ईंधन, अल्कोहल और तेल हरे शैवाल से बनाए जाते हैं। आजकल पेट्रोलियम बनाने वाले हरे शैवाल बोट्रीकोकस ब्राउनी दिलचस्प सूक्ष्मजीव पेट्रोलियम का अक्षय स्रोत है। जैव उपचार प्रदूषण से निपटने में सूक्ष्मजीवों का उपयोग होता है। इस प्रक्रिया को जैव उपचार कहते हैं। दूसरे शब्दों में जैव उपचार का मतलब विशिष्ट सूक्ष्मजीवों के चयापचय से अपायकारी पदार्थ हटाए जाते हैं। इसमें कई विविध सूक्ष्मजीव उपयोग में लाए जा सकते हैं। ऐसे स्थानों के उदाहरण हैं नदी में तेल छलकना, खाड़ी और समुद्र जिसमें अक्सर अपघात होते हैं, टैंकर, पाइपलाइन, तेल शुद्धिकरण कारखाने और गोदाम या खेत और तैयार फसल पर किए गए कीटनाशक स्प्रे। जैव उपचार में एसिनेटोबैक्टर स्पीसीज, सूडोमोनास स्पीसीज इत्यादि सूक्ष्म जीवों का उपयोग किया जाता है। जैव उपचार दोनों में से एक पद्धति से सफाई तेज करता है। एक, विशिष्ट सूक्ष्म जीवों को प्रदूषित परिवेश में डालना, या दो, ऐसे पोषक तत्व मिलाना जिससे परिसंस्था में पहले से रहने वाले सूक्ष्म जीवों को प्रदूषकों का विघटन करने के लिए प्रेरित किया जाता है। दोनों स्थिति में मुख्य उद्देश्य प्रदूषकों के चयापचय की गति बढ़ाना है।